कहने का मतलब ये कि एक कर्ज में डूबा समाज, जहां पर हम रहते हैं, मतलब ये कि अपने घर को एसिट समझना ही, वो रीजन है जो कि हमें कर्ज के बोज तले दबाती है, आज यही अधिकतर लोगों की सोच है, अगर सैलरी बड़ी है तो लोग सोचते हैं कि अब वो सा घर ले सकते हैं, क्योंकि उन्हें ही अपने पैसे का सही इस्तिमाल लगता है, इसके बदले अगर वो पैसा सही जगे लगाया जाए तो उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल सकती है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता, क्योंकि उनका सारा वक्त हार तोड़ मेहनत करने में चल जाता है, अपनी नौकरी को सेफ जोन समझ करके वे उससे अलग कुछ सोच ही नहीं पाते, और साहती उन पर कर्ज का इतना बोज होता है कि वो नौकरी छोड़ने का रिस्क ले ही नहीं सकते, अब ज़रा खुद सी सवाल कीजिए कि आज आप नौकरी छोड़कर बैट जाते हैं, तो कितने दिन आपका गुजारा चलेगा? क्योंकि अगर आप financially literate नहीं है, अगर आपने सारी उम्र सिर्फ salary के भरोसे ही काटी है, और assets के बदले आपने liabilities पाल ली है, तो यकीनन आपकी जिन्दगी बहुत ही कड़ी चुनौती है, सिर्फ net worth के भरोसे आपका काम नही पैसा है, उससे आप कितना और पैसा कमा रहे है, जैसे कि मान लीजी कि आपके पास कोई asset है, जिससे हर महीने मुझे 3000 डॉलर की कमाई हो जाती है, और हर महीने आपके 6000 डॉलर खर्च होते हैं, तो मैं सिर्फ आदे महीने ही अपना गुजारा कर पाऊंगी, तो solution ये होगा कि अपने asset से मिलने वाले पैसे को आप बढ़ा दे, जब वो 6000 डॉलर आपको मिलने लगेगा, तो आप रातो रात अमीर नहीं हो जाएंगे, मगर इस तरह आप wealthy होने लगेंगे, अब अगर आप अचानक नौकरी छोड़ते भी है, तो आपके assets आपका सारा खर्च कवर कर लें दुनिया की सबसे बड़ी food chain मैक डॉनल्ड के founder रे क्रॉक ने एक MBA क्लास में की speech ती, ये 1947 की बात है, उनकी ये speech बड़ी ही शानदार थी, लोगों को प्रेरित करने वाले, इस speech के बाद जब MBA क्लास के students ने कुछ वक्त उनके साथ बिताने की गुजारिश की, तो वो उनके स बीर पीने चले गए, बातो बातों में रे ने अचानक एक सवाल किया कि क्या आप लोग जानते हैं कि मैं किस बिजनस में हूँ, अब ये बात तो सबको मालुम थी कि वो hamburger बेचते थे, इस बात पर वो हसने लगे और बोले कि उनका असल बिजनस तो real estate है, क्योंकि मैक डॉन के लिए हर किया जाता है, जहां उसकी फ्रेंचाइजी बनाई जाती है, वो जमीन भी साथ ही बेची जाती है, तो इसका सीधा सा मतलब है कि मैक डॉनल्ड की फ्रेंचाइजी खरीदने वाले को वो जमीन भी खरीदनी परती थी, तो इस तरीके से ये एक real estate बिजनस भी यही सबक Amir Dad ने Robert को सिखाया कि अक्सर लोग खुद के लिए चोड़ करके बाकी सब के लिए काम करते हैं वो Tax Pay करके Government के लिए काम करते हैं वो उस Company के लिए काम करते हैं जहां वो नौकरी करते हैं बैंक का Mortage देकर उसके लिए काम करते हैं और ये सब इसलिए क्योंकि हमारा education system ही ऐसा है school हमें employee बनना सिखाता है ना कि employer जो आप पढ़ते हैं वही आप बनते हैं अगर आपने science पढ़ी है तो doctor, mathematics पढ़ी है तो engineer मतलब जो भी आपने पढ़ा है वो आप बने अब मुसीबत तो ये है कि इससे चातरों का कोई भला नहीं हो पाता क्योंकि वो नौकरी और business के बीच के फर्क में उलचकर रह जाते है जब कोई पूछता है कि आपका क्या business है तो आपको ये नहीं बोलना चाहिए कि मैं तो एक doctor हूँ या एक banker हूँ क्योंकि वो आपका profession है business नहीं कहने का मतलब ये कि आप जो भी करते हैं उसे अपना business बनाईए नौकरी नहीं अपनी सारी उम्र दूसरों के लिए काम करके उन्हें अमीर करने में बरबाद ना करें बलकि खुद की जिन्दगी को खुशाल बनाने के लिए काम करें बहुत से लोगों को इस बाद का एहसास बड़ी देर से होता है कि उनका house loan उनकी जान ले रहा है और फिर उन्हें लगता है कि जिसे वो asset मानने की गलती कर रहे थे actually कभी वो asset था ही नहीं जैसे उन्होंने कार ली तो उससे जुड़े तमाम खर्चे उनके liabilities बन गए उन्हें पूरा करने के लिए नौकरी जरूरी है और अगर कभी वो safe job उनके हातों से निकल गई तो उनकी मुसीबते शुरू हो जाती है इसलिए तो हम asset column पर इतना ज़ादा जोर दे रहे हैं ना कि आपकी income column पर और यही financially secure होने का सही तरीका है आप कितने अमीर है ये जानने का सही तरीका net worth इसलिए नहीं है क्योंकि जब भी आप अपने asset बेचते हैं तो उन पर भी tax लगता है आपको उतना पैसा नहीं मिलता जितना की आप सोचते हैं आपके balance sheet के हिसाब से आपको जितना भी पैसा मिलेगा उस पर भी आपको tax देना पड़ेगा ये किताब आपको कभी ये सलहा नहीं देगी कि आप अपनी नौकरी छोड़े आप अपनी नौकरी करते रहिए पर साथी assets भी खरीदते रहिए और assets से मेरा मतलब है सही और असली माइने में assets मैं ये नहीं कहूंगी कि आप कोई card लीजिए क्योंकि वो मेरी नजर में asset यानि की संपत्ती नहीं है क्योंकि जैसी आप उसे चलाना शुरू करते हैं वो अपनी कीमत का 25 प्रतीशत खो देती है अब किस तरह के assets खरीदे जाने चाहिए यहां हम आपको कुछ उधारन देते है